हलो स्टुटेंट्स तो स्वगत आपका फिर से हमारे इस चैनल जीनियस माइंड्स पर आज की इस वीडियो का टॉपिक बहुत इंट्रेस्टिंग होगा हम डिसकस करेंगे क्लास नाइंद का कुछ क्योंकि अभी आपके क्या है नजदीगारे वाई तो सेमेस्टर एक्जाम बरबर चाप्टर बन चाप्टर टू चाप्टर और सिक्स और सेवन के मैंने इंप्पोर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो पहले अप्लोड कर दी है एक्स्प्लेनेशन थोड़ा लेट हो जा रहा है आने में लेकिन हम इंप्पोर्टेंट क्वेश्चन को पहले डिलाउट कर लेते उसके बाद एक्स्प्लेनेशन की वीडियो भी आपको इस चैनल पर प्रवाइड कर दिये जाएंगे तो चलिए स्टार्ट करेंगे आज का उसके अंदर हम डिसकस करेंगे चाप्टर नंबर 3 सबसे पहले बता दू साइन्स वान का चाप्टर नंबर 3 के हम सारे के सारे इंपोर्टेंट क्वेश्चन अक्वर्टिंग यूर सेमेस्टर एक्जाम हम डिसकस करने वाले तो यह आपका pattern है current electricity chapter है सबसे पहले देखो आपको यहां पर बात करनी है यहां पर इसमें से आपको याद रखना यह वाला पैट यह for example fishes such as eels use electricity to catch their prey and also for self-defense बरबर इसके बाद आपको कुछ appliances याद रखने चोग क्या करते save time and labor यह उतना कुछ important नहीं है फिर इसके बाद नीचे आपको दिया the lightning dust that strike the earth is an excellent example of natural flow of electricity तो आपको एक्जाम में पूछेंगे यह one example of natural flow of electricity तो आपको यहां से याद रखना है earth is an excellent example of natural flow of electricity इस इस बोलते ने इस चाप्टर के लिए अपने जितना मैंने बताया उतना पढ़ लिया वह भी आपका काम हो जाएगा आपको extra कुछ भागने की जरूरत नहीं है वरना जब आप master की और यह सारी चीज़े refer करते हैं वहापर नॉर्मली आपको पता नहीं चलता के अलावा जो question answers है वो सिर्व उतना पढ़ी जितना दिया है टेक्स्ट बुक में और गिव रीजन एक आग दो एक्स्ट्रा कर लेना क्योंकि गिव रीजन के questions आ सकते हैं उसके अलावा बाकी सारा objective इसी वीडियो में से आएगा एक भी बाहर का नहीं आएगा तो आखे बो दे सकते हैं तुम्हें one sentence दे सकते हैं कुछ भी किसी भी टाइप का question आएगा बट answer सारे यहीं से होंगे आगे चलिए यहां पर आपको कुछ याद नहीं रखना है जिस्ट यह अगर डाइग्राम की बात करें डाइग्राम अगर आपको सब्सक्राइग्जाम में दिखा तो यहां पर यह क्लाम पटा देंगे तो level of water and direction of flow तो water always flows from higher level to lower level what is the higher level यहां पर यह आपका उपर है तो higher level और यह lower level पर कब तक फ्लो करेगा जब तक यह कहां पर नहीं आ जाता तो equilibrium that is your equal position इसके बाद यहां पर देखिए this is called as electric potential क्या होता यहां पर आपको सिर्फ इतनी चीज़े ही याद रखनी है और चाहिए रहेगा तो यहां पर आप रख सकते हैं higher level because of gravity it falls to lower level I hope आपको इतना पाटन समझ में आगया let's move on to the next चलिए next phase पर आएंगे तो यहां पर आपको क्या दिया देखा positive charge a positive charge flows from a point of higher potential to a point of lower potential इसके बाद यहां पर आपको कुछ नहीं याद रखना है electricity flows due to conduction of negatively charged electrons यह भी आपको याद रखना है electron from point of lower potential to point of higher potential देखो दो चीज़े मैं आपको बता देता हूं जब हम positive charge की बात करते हैं यह हमेशा कहां से कहां flow करता है तो higher potential to lower potential लेकिन अगर मैं electron की बात करता हूं that means negative charge की बात करता हूं तो यह कहां से कहां flow करता है यह करता है from lower potential to higher potential याद रखना फिर इसके बाद आगे जब हम move on करेंगे तो अपको यहां से तो और कुछ याद नहीं रखना है यह diagram अगर आप देखेंगे तो यहां पर यह positive charge that means high electric potential to low electric potential तो यहां से यहां कहां प्लो कर रहा तो positive charge और फिर यहां से यहां कहां फ्लो करेगा negative that means positive higher potential to lower potential or negative from lower potential to higher potential until there potential becomes difference potential difference became zero only then the flow of electron will stop यह याद अगमा फिर इसके बाद potential difference के बाद करते है ने को potential difference का आपको definition आना चाहिए the difference in potential between the positive and negative terminal of a cell is the potential difference of that cell this potential difference is caused because of chemical reactions occurring inside the cell for the potential difference याद रो fill in the blank the potential difference sets the electron in motion and results in the flow of electricity खाली इतना याद रो potential difference sets the electron in motion फिर the amount of work done to carry a unit positive charge from point A point B is called as electric potential difference between two points यह important mark करके रखना electric potential difference की जगा तुम्हें पुछेगे फिर तुम्हें क्या याद रखना है तुम्हें unit याद रखना पोटेंशल difference का unit कितना भाई तो वोल्ट है और formula V is equal to W by Q आपको यह पेज में भी समझ में आ गया यहां से objectives आपको ज्यादा मिल सकते हैं one sentence के questions ज्यादा मिलेंगे लेट्स मूवन तो नेक्स पेज चलिए तो यहां से आपको सिर्फ यह याद रखना देखो इटालियन साइंटेस अलिजांड्रो वॉल्टा इस नेम्ड वोल्ट इन इस ओनर फिर डू यूनों में आप आएंगे तो यह यह दोनों पैटन्स याद रखनें यह याद रखना है और यह याद रखना है बरबर फ्री की बात करेंगे तो डेफिनेशन सिर्फ याद रखना है कहां से कहां तक एवरी आटम ऑफ मेटालिक कंड़क्टर आज वन और मोर आउटर मोस्ट इलेक्ट्रों विचार वीकली बाउन तो नूपल्ड इस प्री एलेक्ट्रों अभी यहां पर लास्ट वाला लाइं दर फ्र इलेक्ट्रों सिन अ कंड़क्टर आज थे कैरियर ओफ निगेटिव चार्ज फिर करेंट फ्लोइंग थूर वायर यह डाइग्राम देखा गे तुम्हें बहुत सारे क्वेस्ट्ट्रों पूछ सकते हैं इसमें तुम्हें क्या देखना देखो बिन नेगेटिवली चार्ज सब्सक्राइब करेंगेटिवली चार्ज फ्लोट्रों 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 करेंट इसमें ज्यादा कुछ उत्मा ध्यान नहीं रखने की ज़र होता है आपको यह पेज़ बेभी समझ मैंगे कि क्या क्या आपको चीज़ याद रखने हैं पॉइंटर्स ना से माक करते जाओ और इस सिर्फ आपको यही पढ़के जाना नेक्स्ट पेज़ की बात करें चलिए यहां से आपको बहुत सारी चीज़ याद रखने हैं सबसे फर्स आ अपका है आई यह क्यूआड रखना है फिर इसके यूनिट की बात करें तो यूनिट ओफ चार्ज dog चार्ज का यूनिट को क्या दिया है च्छार्ज का यूनेट है पिर उसके बाद उन्में दिया कररणि से मटीक्सेश एं सब्स्रांत के क्वेश्ण अपजेंच से आगे बढ़ेंगे यहां से बढ़ेंगे कि है स्ट्रफ यह कॉस्च característ आपको सॉल आउट कर वह किसा क्या है क्या ऻाइन आपको दिया है चाहिंट में दिया रहे हैं औस इसना को गशुछ फ्पारapa सबसे जादा इंपोर्टेंट है मार्क करके रख लो एक्जाम में ओम्स लॉप पूछा जाता है ओम्स लॉप आपको पूछेंगे ही पूछेंगे फिर यहां से आपको यह याद रगना फिजिकल स्टेट ऑफ कंड़क्टर मीन्स इस लेंथ एरिया फ्रॉस सेक्शन टेंप्र स्टेट कंड़ करेंगे इस इस की मांपर करेंगे फिर ऐसा यूट्ट और र क्या रहे यूट ओ ढबेडियोट और सारी इस इन्दीड बाइट सिं बल्माइक्रोपून का सिंबल आइस निपंग यह समझ में आ रेजिस्टिवीटी दोनों में फरक होता है जब हम रेजिस्टिवीटी की बात करते हैं अच्छा यहाँ पर देख लो दा हिंड्रेंस कि मुविंग एलेक्ट्रॉन स्ट्राइक दी आटम्स और आइन्स विच लाई अलॉंग देर पाथ अब मुझे फाइंड करना है क्या वाई तो रेजिस्टिवीटी डेगो अट गिवन तेमपरेचर दे रेजिस्टिवीटी किसके उपर डिपन करेंगा लेंध पर डिपन करेंगा अने अरिया अव क्रॉस सक्षन अन्मेटियल इस मेड़ पाउफ क्या नेक्स पेज देखते हैं क्या वोला मैंने इफ दे रेजिस्टेंस ऑफ दे कंडुक्टर इस आर यह भी आपको करके रखना है तो यहां पर यह वाला जो पाटने इसे हम बोलते है कॉंस्टेंट अफ प्रपोर्पोर्शनालिटी अन इसका मतलब क्या इग्जाम में कॉ इंक्रीज करीज इस बंडुद इंक्रीज इस अपर क्या बोला देखाओ तक टशुक्टर तक यहां रखना रिजिस्टिविटी आपको क्या बदा मैंने तो औह और अगर मैं रहीं रेजिस्टीवीूटी की बात करता हो तो अम भी आएगा और उसके साथ आएगा मीटर और यह याद रखना resistivity of some material इसमें से आपको copper की याद रखने की जरूरत और diamond का याद रखेंगे चलिए इसके बाद देखेंगे एक्जाम में तुम्हें यह electrical circuit दिखाएंगे और इसके उपर question पूछ सकते हैं अभी देखो what is electrical circuit a continuous path of an electric current through conducting wires connected to the two ends of a cell and other resistance is called an electrical circuit definition पूछेंगे what is electric circuit तो यह चिपकाना है वहाँ पर आगे देखेंगे the figure shows how different components are to be connected in the circuit by special symbols for each component such a figure अच्छा what is this figure तो यह figures अपको कैसे पता चलेगा the figure एक्जाम में पूछा what is electric circuit diagram तो यहाँ से लिखना है the figure shows how different components are to be connected in circuit by using special symbols for each of the components such a figure is called an electric circuit diagram इसके बाद देखो यहाँ पर दिया an ammeter is used to measure current and voltmeter is used to measure the potential difference between two ends of resistor as the voltmeter has a very high resistance only very small current flows through it यहाँ पर देखो why are the bulbs in figure a figure b c and d not lightning up b की तरह देखो क्योंकि यह circuit यहाँ पर break है c again circuit यहाँ तक ही है d circuit एक ही point से connection है तो नहीं होगा e में जल रहा है yes q क्योंकि circuit complete है यहाँ पर भी हमारा क्या है circuit complete है तो एक्जाम में कभी कवार यह diagram दिखा तो आपको लिखना पड़ेगा in these three circuits are not complete circuit not complete और बाकी और a और e में क्या circuit complete I hope आपको यह pattern समझ में आया यह पूरा का पूरा page समझ में आया कि क्या क्या इसमें discuss करना है let's move on to the next page चली next page देखेंगे तो यह page तो भाई तुम्हारे लिए कुछ ज्यादा important हो जाएगा क्योंकि यहां से symbols सबसे पहले आपको क्या लिखना देखो component है आपको यह चीज़े नहीं याद रखनी है component उसका symbol और उसका use यह पूरा का पूरा आपको पढ़ना है इसमें से यह page पर तो सिर्फ यह important part है component, symbol और उसका use नार्मली यही वह symbol पूछेंगे यह वाला तो नहीं पूछते हैं यह वाले symbols वह ज्यादा पूछते हैं ऐसे symbol दिखा देंगे पता है तुम्हें क्या बोलेंगे ऐसे symbol दिखाएंगे देखो ऐसा बोलेंगे इसका नाम लिखो और इसका function लिखो तो इसका नाम क्या है resistance और इसका function क्या है to stop current in the circuit to stop current in the circuit और इसका जो काम रहेगा that is to stop flow of current to stop flow of current चलो देख लोग पर यहां पर देखो डाइग्राम दिख रहा है तो इसमें क्या बोला कंड़क्टर रहें इसमें से सिर्फ आपको यह याद रखना है those substance which are very low resistance are called conductors current can flow easily through such materials और इंसुलेटर का क्या करना है those substance which have extremely high resistance and through which current cannot flow are called as insulators पिर यह experimental proof इस page से आपको करने की कोई ज़रूरत नहीं है let's move on to the next page अब इसमें सिर्फ दो से तीन चीज़े बागी है उसको अम फटाफट देख लेते हैं यहां से questions आपको example solve out करने है यह भी आपको करना है numericals आपको depend करता है कि आपके स्कूल में कैसा है बट नॉर्मली numericals आते हैं ohms law और resistivity के उपर numerical का अचले यहां से आपको याद रखना है system of resistor and effective resistance यहां पर resistor in series दो चीज़ दो रेजिस्टर हैं ड्यान से सुनो एक basic आपको मैं clear out करवा देता हूं दो रेजिस्टर है एक होता है रेजिस्टर इन सीरीज और एक होता है रेजिस्टर इन पार्लल क्या बोला मैंने एक होता है रेजिस्टर इन सीरीज और एक होता है रहते हैं हमारा रेजिस्टर की बात करते हैं तो हम值 कंस्टेंट रखते हैं रहते हुआ है तो सारे मेरे मेरे अपनेक्टेückenया मतलब रहत है का रहता है और मतलब क्या पोटेंचलनों बस धे विए हैं पे इसके अंदर मेरा जो वी रहेगा that is my constant और मेरा चेंज क्या होगा current that is your i1 प्लस i2 प्लस i3 करते हैं अच्छा यह question कितने marks के लिए आएगा तो यह question आपको exam में मिलेगा for how many marks for five marks के लिए मिलेगा कितने marks के लिए five marks के लिए तो आपको पूरा solve करना पड़ेगा और इसके साथ साथ चीजे लिखनी करेंगे देखो solve करने में आपको क्या क्या स्टार्ट करना देखो register in series सबसे पहले तो diagram चिपका दो उसके बाद start यहां से करेंगे फिर इसके बाद यह पूरा का पूरा statement statement कहा से यहां तक और फिर इसके बाद तुम्हें क्या चिपकाना वह भी जहां से सुननों फिर आपको यह pointers भी लिखने इफ रेजिस्टर्स आर कनेक्टटीर इन सीरीज देन दा सेम करेंट फ्लोस तूद है इच कर इइच रेजिस्टर इफेक्टिव एजुसर फॉइंच सेकिंड पॉंट तर्ड पॉंट फॉर्थ पॉइंट यही पॉइंट आपको कहाँ पर मिलतेंगे भी फिलप्स में मिलेंगे ऐधर को इसके त्हुरुSun से नुटनम में सब्सक्तार गारी अपको झाहिए कंसे के इसके बाद नेक्ष्ट देख लेते हैं ये यह सिरीई हो गया दिया तक अम भूक्त है करेंगे यहां से रिजिस्ट इंटल से चार्ट होगा और फिर यह कहां तक जाएdon पूरा यहां तक जाइगे इसके बाद आपको क्या लिखना वह देहां से सुना है इसके बाद आगे जैसे उसका ग्रीन बॉक्स था नेक्सHoर पेच पे ऐसी इसका भी यह वाला देख लो यह page ज्यादा important है तुम कुछ भी बोलो कुछ भी बोलो this page is very much important अगर मैं बात करूं यह page की कि क्या-क्या चीजे आपको यहां पर मिलेंगी तो देखो बाइस वो सबसे first यहां पर यह तुमको बात करना domestic electrical connections का बात करना फिर यहां पर देखो one is called usually there are three wires in the cable one is called the live wire which brings in the current if it has red or brown insulation याद रखना with the other wire is called neutral wire through which the current returns it is blue or black याद रखना life का color क्या है और neutral का color क्या है इंडिया the voltage difference between the live and neutral wire is 220 volt यह भी याद रखना 220 का वोल्ट का difference है फिर इसके बाद इसके बाद इसके बाद इसके बाद आगे कुछने the difference in separate circuit various बस the third यहां पर देखो the third wire is called the earth wire and is of yellow और green color यह भी माग करना this is connected to a metal plate buried deep ground underground near the house and is for safety purposes आज आते हैं fuse यह डबा उतना ही जादा इंपोर्टेंट है एक्साम में पूछेंगे fuse wire is used to protect domestic appliances it is a made of mixture of substance and as a specific melting point it is connected in a series to the electrical अच्छा कैसे connect करते इसको तो series में connection प्रवाइट करते यह याद रखनेगे इसके बाद हम आगे जाएंगे आगे जाएंगे precaution precautions तो तुम्हें पता है इसको बताने की ज़रब नहीं है तो इसमें तुम मुझ से जादा स्मार्ट हो फिर भी एक बार पढ़ ले न कि पता चलता है एक्जाम पहुचो और कुछ नहीं आते है चलो next देख लो इसमें आ जाते इसका मैं आपको question answers बता दे यह वाला में यह डाइग्राम देखो यह डाइग्राम में कौंसा method यूज हो रहा है they are connected in series नहीं they are connected in parallel तो इसका first answer क्या हो जाएगा बाई तो parallel what must be the potential difference across individual appliances 220 की इंडिया में 220 चलता है will the current passing through each appliance be the same justify yes yes same होगा no no क्यों क्यूंकि parallel connection parallel connection में current same नहीं होता तो यहां पर लेकिंगे no because they are connected in parallel why are the domestic appliances connected in this way so that अगर एक appliance खराब होगा तो दूसरा appliance work करना चाहिए if the TV stops working will the other appliances also stop working no because they are connected in a parallel connection and parallel connection में ऐसा नहीं होता है नेक्स वाला diagram देख लो यहां पर यहां पर आपको क्या stick करना है तो यहां पर आप यहां पर लगा देंगे एक battery लगा देंगे ऐसा यहां पर लग जाएगा अपका cell आजाएगा इसके बाद यहां पर आप क्या लगाएंगे voltmeter लगाएंगे फिर यहां पर आप क्या लगा देंगे कि यहां पर आपका हो जाएगा resistance कुछ ऐसा दिखेगा यहां पर आपको क्या लगा देना है एम meter इसी चीजह फिलप करनी है which law can you prove with the help of the above circuit इसमें आप कॉंसा law यू प्रूव कर सकते है तो ohms law प्रूव कर सकते हैं next उमेश has two bulbs having resistance of 15 ohm and 30 ohm he wants it to connect them in a circuit but if he connects them one at a time the filament gets burned answer the following which method should he use to connect the bulb तो series क्यों भाई क्योंकि देखो अगर वो दोनों बल्ब को अलग अलग लगा रहा है that means जाधा current अगरा तो मुझे current को क्या करना कम करना अगर मुझे current को कम करना तो मेरे को series में लगाना पड़ेगा what are the characteristics of this way of connecting the bulbs अगर मैं series में connect कर रहा हूं तो मेरा resistance क्या हो रहा है बढ़ रहा है total resistance is equal to r1 plus r2 हो जाएगा that means यहां पर कितना हो जाएगा 15 ohm plus 30 ohm that is 45 ohm का effective resistance मिलेगा because they are connected in series the following table shows the following amperes and potential difference in volts find the average resistance average resistance आपको यह master key में मिल जाएगा master key से आप इसको कर ली जाएगा match the fair free electrons क्या करते हैं भाई तो weekly attach होते हैं current current का formula increases नहीं resistivity करेंट का formula यह बोल्ड का formula होता है v is equal to wire current अगर मैं निकालूँगा तो क्या होता है v by i that means current is equal to this point resistivity इसके equal रहेगा resistance in a circuit यह यहां पर जाएगा आपको यह पूरे-पूरे के question समझ मैं एक्जाम में यहीं से question आएंगे next वाला pattern देख लो इसमें आपको यहां के यह सारे के सारे small example करने इसमें मैंने वीडियो अफ्लोड किया आप वहां से check-out कर सकते हैं कि यह आपको इतना करने का जरुरत नहीं है क्योंकि इसमें नॉर्मली वह पूछते नहीं है आपको वीडियो पसंद आए रहेगी कि हमने यह सारे के सारे जितने भी सेमेस्टर से related important question है उसको हमने discuss out किया तो अगर आपको वीडियो पसंद आए अगर आपको असा लग रहे है कि यहां पर इंट्रस्टिंग चीज़े चल रही है तो मेक शुर आप वीडियो को जादे सजाद अपने फ्रेंड्स के साथ क्या कर रहे है तो शेयर कर रहे है और अगर आप चै कर रहे है तो